ब्रड़कप शुरू है दो अपते हो गए हर टीम दो या उससे ज्यादा मैस खेल चुकी है और उनके परदर्शन के हिसाब से दुनिया भर का 60 बाजार एक्टिव हो चुका है इस बार किसी भी टीम को फेवरेट बता पाना बहुत मुस्किल है क्योंकि टूर्णामेंट में राउंड अप फॉर्मेट हो गया है इसलिए ये अंदाजा लगन आसान नहीं है कि दस में से कौन सी टीम में चार सेमी फाइनल में पहुंचेगी तीन लीग राउंड खतम होने पर नेट रन रेट पर भी अच्छा दिखने लगेगा फिर भी सक्टा बाजार की नजर इंग्लेंड भारती फैवरेट है आस्टेलिया भी टॉप तीन में है क्योंकि बुरी मानने वाली खबरें हैं मैं जीतना सक्टा बाजार के बाव किस प्रकार से अगर मैं सारी टीमों आई से सी टॉप रैंकिंग 20 में सामिल है जो कि जोई रूट जोनी ब्रेश्टो यान मॉर्गन और जॉस बेटलर तीन में से दो मैंस जीत कर टीम फॉर में चल रही है वही अगर बात की जाए भारत की तो भारत में अगर आप एक रुपया लगाते हो तो आपको तीन आस्ट्रेलिया को हारा चुकी है अगर बात करें तीन नंबर पर तो आस्ट्रेलिया है जिसका भाव साथ एक का है स्मित वार्णर की वापसी से टीम मजबूत हुई हालंकि अभी तक पिछले कुछ वर्ड कप की तरह मजबूत नहीं है पर 60 बाजार मानता है कि इस टीम का ट गैंजबादी वाली टीम वापसी करने में सक्सम है पांच नमर पर न्यूजिलेंड है जिसका भाव 12-1 का है न्यूजिलेंड ऐसी टीम है जो हर टूर्णामेंट में अंडर डॉग माना जाता है बाजार का मानना है कि टीम टॉप 3 टीमों के खिलाब बड़ा उलट फेर कर स रखते हैं विंडीज का भाव 16-1 का है वेस्ट इंडीज ने पाकिस्तान आश्टिले के खिलाब बहुत अच्छी गैंदबाजी कर और निचित फॉर्म के कारें विंडीज बहुत ज़्यादा बरुसार नजर नहीं आता वहीं बात की जाए पाकिस्तान की तो पाकिस्तान का भाव 15-1 का है और अफगान का भाव 25-1 का है तो यह थे ICC ranking के आज के स्टा बाजार के बाव अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करिए साथी साथ आप इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ सेयर करिए ताकि सब लोगों क को पता से सके यूटिव पे पहली बार कोई आपको स्टा बजार का लाइव भाव बता रहा है